नमस्कार, स्वागत करता हूं आप सभी दर्शकों का। कैसा रहेगा आपके लिए पूरा का पूरा सप्ताह सोमवार से लेकर के रविवार तक का, यानी कि 8 मार्च से और 14 तारीख तक की ग्रह गति। मित्रों, ना तो किसी की 100% प्रेडिक्शन ठीक हो सकती है, और यदि कोई ये दावा भी करे कि 100% मैं जो कह रहा हूँ ऐसा होगा, तो ये बात कहीं ना कहीं मैं इसमें विश्वास नहीं रखता। बट जो कहा जाए उस बात में कैलकुलेशन के हिसाब से कितनी सटीकता निकल के आ रही है, उसके आधार पर जरूर आप परसेंटेज को तय कर सकते हैं। अब कई बार क्या होता है, कोई ग्रह बहुत मजबूत पोजीशन में होता है तो वो 100% पूरा रिजल्ट देता है अपना। अगर वो अपने मित्र के घर में, मित्र की राशि में है तो बिल्कुल देगा। इसीलिए आज का जो ये विषय रहेगा, इसमें विशेष रूप से जो ग्रह गोचर का बदलाव रहेगा उसमें सबसे ज़्यादा जो प्रभाव है वो देखने को मिलेगा बुध ग्रह का, गुरु का, शनि का, क्योंकि बुध राशि परिवर्तन कर जाएंगे 11 मार्च को और गुरु और शनि फिर अकेले रह जाएंगे, और इन दोनों की मजबूत स्थिति आपके लिए बहुत कुछ नया आपके जीवन में लेकर के आएगी। क्या बदलाव देखने को मिलेंगे? लव लाइफ, फैमिली लाइफ, बुद्धि, संतान, बच्चे, भाग्य, कैरियर, ये सब कैसा चलेगा, यही मैं आज आपको इस वीडियो में बताऊंगा। एक पार्ट आपसे मैं चर्चा कर चुका हूं जिसके विषय में मैंने आपको जानकारी दी है, और अब मैं सबसे पहले राशि की बात करता हूं सिंह की। जितने भी सिंह के दर्शक मुझे सुन रहे हैं वो ध्यान से समझें मेरी बात को। 8 मार्च से लेकर के 14 मार्च के दौरान आपके लिए जो पहला दिन रहेगा उसमें विशेषतः यानी कि कल सोमवार को कोई आपका काम बन जाएगा। इसके अलावा कंपटीशन में लाभ मिलेगा, बच्चों से सहयोग मिलेगा, विचारों की स्थिरता होगी, मंत्रणा शक्ति मजबूत होगी, और यहाँ पर एक अच्छी सलाह, एक कंसल्टेंट के तौर पर यदि आप काम करते हैं तो आपका दिन अच्छा व्यतीत होगा। मित्रों, 9 तारीख और जो 10 तारीख का समय है इसमें आपको ध्यानपूर्वक रहना है। उसका मूल कारण यह है कि छठे भाव में चतुर्ग्रही योग बनेगा चंद्र, शनि, गुरु और बुध का। ऐसी स्थिति में इन चारों ग्रहों का यहाँ पर इस स्थान में रहना आपके लिए शुभ फलदायी नहीं है। कोई स्वास्थ्य पीड़ा, पेट से संबंधित विकार, खर्चों का अधिक होना, कर्जा बढ़ना, लाभ में कमी देखने को मिलना, इसके अलावा दाम्पत्य जीवन में कलह बनना, इस प्रकार की ग्रह गति आप इन दो दिनों में महसूस करेंगे जो मैंने आपको बताए हैं।
दिनांक 11 तारीख को, 12 तारीख को और 13 तारीख की शाम 6 बजे तक एक बार पुनः ग्रह गोचर आपके लिए पॉजिटिव हो जाएगा। और इसका जो मूल कारण है वो चंद्रमा का शुभता देना केंद्र स्थान में दाम्पत्य जीवन को। इसका मतलब ये हुआ कि वाणी में मधुरता आएगी, संबंधों में जो खटास चल रही थी वो दूर होगी, नए लोग आपके संपर्क में जुड़ेंगे और दाम्पत्य जीवन में लव लाइफ में एक स्थिरता देखने को मिलेगी और आप प्रसन्न रहेंगे इस दौरान। तो इसलिए ये अच्छी बात है। परंतु जो अंतिम दिन रहेगा दिनांक 14 का, वो आपके लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। उसका सबसे बड़ा कारण है कि चंद्रमा की और सूर्य की युति बनेगी अष्टम भाव में। ऐसे में आपके स्वयं राशि के स्वामी सूर्य अष्टम में चले जाएंगे, आपके खर्च के स्वामी चंद्रमा अष्टम में चले जाएंगे, स्वास्थ्य पीड़ा। तो कहने का मतलब ये हुआ कि पहला दिन अच्छा है, उसके बाद के दो दिन अच्छे नहीं हैं, ट्यूसडे वेनसडे, फिर थर्सडे फ्राइडे और सैटरडे शाम तक अच्छा है, एंड देन संडे आपका ख़राब निकलेगा। मित्रों, इसमें धन को लेकर के कोई विशेष बदलाव नहीं रहेंगे। अंगारक दोष का प्रभाव है ही जो कर्म क्षेत्र में देखने को मिलेगा, जिसके कारण व्याकुल रहेंगे, परेशान रहेंगे, कार्य में मन नहीं लगेगा। इस प्रकार की जो ग्रह गति है वो आपको फेस करने को मिलेगी। अब मैं नेक्स्ट बात करता हूं राशि की, और वह रहेगी कन्या। आपका जो ग्रह गोचर रहेगा कन्या के दर्शकों, इसमें आपकी राशि के स्वामी बनते हैं बुध ग्रह, और ये आपको 8, 9 और 10 ये तीन दिनों में भरपूर सहयोग और लाभ देते रहेंगे। दिनांक 11 तारीख को इनका परिवर्तन रोग स्थान में हो रहा है। ऐसी स्थिति में ये पीड़ित हो जाएंगे, तो इसलिए नौकरी में और मान सम्मान को आपके ठेस पहुंचेगी। इसलिए जो 8 तारीख है, या ये कहूँ कि मंडे ट्यूसडे वेनसडे विशेष रूप से अच्छे हैं, जिसमें आप प्रॉपर्टी के लेन देन कर सकते हैं, दूध दही जलीय काम, सिंचाई विभाग, शुक्र से संबंधित कार्य जो लोग करते हैं उन सब के लिए अच्छा रहेगा। इसके अलावा जो आपके लिए ट्यूसडे और वेनसडे में विशेष बदलाव होंगे वो बहुत पॉजिटिव है। इसमें क्या चीज़ पॉजिटिव होगी वो बता देता हूं। एक तो अकस्मात कोई जॉब में आपको पदोन्नति मिल सकती है, कोई ट्रांसफ़र प्रमोशन हो सकता है। मेहनत का जो रिजल्ट जिसको लेकर के आप बहुत समय से उत्साहित थे कि कुछ अच्छा हो, वो आपके साथ में होगा। धन की आवक होगी और इसके अलावा जो सुख साधन होते हैं और तमाम प्रकार के, उन सभी में आपकी वृद्धि देखने को मिलेगी। जिससे कोई उम्मीद थी कि ये मेरा काम करेगा, तो ऐसे लोगों से आपका काम भी बनेगा। और सबसे अच्छी बात है कि आपको अकस्मात धन लाभ का जो अवसर है वो यहाँ पर बनता हुआ नज़र आ रहा है। तो मैं ये कह सकता हूँ कि निश्चित तौर पर आपको कार्य करना चाहिए। परिस्थितियाँ बदलेंगी और वो बदलती हुई परिस्थितियों का प्रभाव 11, 12 और 13 तारीख की शाम 6 बजे तक आपके स्वास्थ्य के लिए अच्छा नहीं है।
गुप्त शत्रुओं का भय रहेगा और बेवजह किसी से उलझना नहीं चाहिए, आपको दूरी बना करके रखें, संयम के साथ में इन तीन दिनों को व्यतीत करना है। जो अंतिम दिन है उसमें विशेष रूप से जो बदलाव हैं वो अच्छे हैं, जिसमें अच्छा हर एंगल से है। कर्म की गति मजबूत होगी, स्वास्थ्य इंप्रूवमेंट होगा, साथ में लाभ की स्थिति मजबूत होगी। व्यापारियों के लिए भी अच्छा है, यात्राएं आप निश्चित तौर पर लंबी दूरी की कर सकते हैं, वायु यात्राएं कर सकते हैं, बड़े भाई बहनों का सहयोग आपको मिलेगा। और इस पूरे सप्ताह में विशेषतः आपको आपके लाइफ पार्टनर से और आपके लव लाइफ में जो पार्टनर होता है उसका सहयोग अच्छा मिलेगा, व्यापारिक पार्टनर का भी सहयोग मिलेगा। मित्रों, अब मैं आपसे बात करना चाहता हूं तुला राशि की। आपके लिए जो ग्रह गोचर रहेगा उसके अनुसार विशेष रूप से जो आपको ध्यान रखना है वो ये कि पहले दिन अत्यधिक भावुक होकर के आपको कोई भी निर्णय नहीं करना चाहिए। प्रैक्टिकल बने, प्रैक्टिकल जीवन में विश्वास रखें, क्योंकि आपका किसी भी रूप में मिसयूज हो सकता है। इसलिए पहला दिन आपको विशेष सावधानी के साथ में व्यतीत करना है। मित्रों, पर पहला दिन सिंगर्स के लिए, राइटर्स के लिए, जो लोग देशभक्ति से संबंधित आर्टिकल्स या अपना गायकी का काम करते हैं उनके लिए बहुत अच्छा है। गवर्नमेंट जॉब वालों के लिए बहुत अच्छा है। इसके बाद जो अगले दो दिन रहेंगे, मंगल और बुध, ये पहले दिन से भी ज़्यादा अच्छे रहेंगे, क्योंकि इसमें चतुर्ग्रही योग बनेगा आपके चतुर्थ भाव में। ऐसी स्थिति में चंद्रमा का कारक स्थान में होना, गज केसरी राजयोग बनाकर के वहां रहना, अपने स्थान में होना, दूध, दही, पनीर, चीनी, चावल, ज्ञान, teaching, lecturer, professor, politicians, petrol, chemical engineer, software engineer, कोयले से रिलेटेड काम, कंसल्टेंट, शेयर मार्केट, ऐसे सब कार्यों में आपके उछाल देखने को मिलेगा। इसके अलावा पैतृक संपत्ति का डिस्प्यूट सॉल्व हो सकता है और यहाँ पर आपके लिए कोई नई डील भी फाइनलाइज हो सकती है। इसके बाद ग्रह गति बदलेगी, बदलती हुई ग्रह गति भी पॉजिटिव है, क्योंकि इसमें जो मूल रूप से प्रभाव देखने को मिलेगा वो 11, 12 और 13 तारीख की शाम 6 बजे तक आपके मस्तिष्क पर, विचारों पर चंद्रमा शांति और शीतलता देंगे, जिसके फलस्वरूप कार्य बनने शुरू हो जाएंगे, जिसके फलस्वरूप जो विघ्न चल रहे थे वो इन तीन दिनों में दूर होंगे। इसका मतलब ये हुआ कि विद्यार्थियों को एक अच्छा मौका मिलने जा रहा है, क्योंकि कर्म का और बुद्धि का समन्वय चंद्रमा के द्वारा बनेगा। ऐसी स्थिति में कार्य बन सकते हैं, रुके हुए कार्य बन सकते हैं, संतान सुख प्राप्त होगा। अंतिम दिन में आपको स्वास्थ्य के प्रति सचेत रहना है, क्योंकि सूर्य और चंद्रमा छठे भाव में रहेंगे, सूर्य का परिवर्तन हो जाएगा तेरह तारीख को और वो रोग स्थान में चले जाएंगे, लाभ में कमी करेंगे। चंद्रमा के साथ में होंगे तो संडे आपका ज़्यादा अच्छा व्यतीत नहीं होगा। अब मैं आपसे नेक्स्ट बात करना चाहता हूं वृश्चिक की। आपकी ग्रह गोचर की स्थिति के अनुसार आपका ये सप्ताह सात में से दो दिन तो मुझे अच्छे नहीं दिखाई देते, पर पांच दिन काफ़ी फेवरेबल रहेंगे। मूलतः जो प्रथम दिन है सोमवार का, वो कुछ लक्ष्मी के रूप में आपके लिए अच्छा रहेगा, यानी कि माँ लक्ष्मी का वास आपके घर में होने जा रहा है, ऐसा ग्रह गति कहती है। पहले दिन में किसी से लेन देन करना हो बिल्कुल करिए, क्योंकि भाग्येश आपके धन में रहेंगे तो भाग्य के रूप में आपको धन की आवक का एक सुंदर योग दिखाई देता है। इसके बाद परिस्थितियां बदलेंगी। दिनांक नौ दस तारीख में चतुर्ग्रह योग तीसरे भाव में बनेगा, जो आपके कन्वेंसिंग पावर के लिए, आपके वे ऑफ टॉकिंग के लिए, आपके प्रभाव के लिए काफ़ी अच्छा है। इस दौरान जो आपके कार्य रुके हुए थे वो बनेंगे। मित्रों का, दोस्तों का, बहन भाइयों का आपको भरपूर सहयोग मिलेगा, ऐसा भी ग्रह गति कहती है। मित्रों, चंद्रमा यहां पर रह करके मकर राशि में चतुर्ग्रही योग बना करके गज केसरी और अपने भाग्य स्थान को देखेंगे। इसका मतलब भाग्य के अनुरूप भी आपके कार्य बनने के बहुत शुभ योग बन रहे हैं। परिस्थितियां फिर बदलेंगी और वो बदलती हुई परिस्थितियों का प्रभाव बारह, ग्यारह और तेरह तारीख में देखने को मिलेगा। इस दौरान फिर एक बार पुनः कारक स्थान में चंद्रमा का गोचर होगा, जो आपके लिए प्रॉपर्टी के लेन देन लेकर के आएगा, सुख साधनों में वृद्धि करेगा, गाड़ी वाहन इत्यादि का लाभ देगा। पर मित्रों, इन तीन दिनों में और जो अंतिम दिन रहेगा यानी कि रविवार का दिनांक चौदह तारीख का, उसकी स्थिति ज़्यादा मजबूत है लास्ट संडे के दिन की। इस दिन आप के संपर्क में कुछ नए लोग जुड़ेंगे, कुछ नए लोगों के माध्यम से आपके काम बनेंगे, आपका सर्कल बढ़ेगा, आपके डिसीजन कोई मेजर बड़े निर्णायक लेने हैं तो इस संडे को किए जा सकते हैं, अच्छा है, पर कॉन्फिडेंस होके बड़े बूढ़ों के अपने घर के मेन सदस्यों की सलाह लेकर के। अब यहाँ पर ड्रॉबैक क्या रहेगा, वो ये है कि अंगारक दोष मंगल राहु का दाम्पत्य जीवन में है तो इसको डिस्टर्ब करेगा, लव लाइफ को डिस्टर्ब करेगा, पार्टनर से धोखा मिलेगा, व्यापारिक पार्टनर से मिलेगा, मतभेद की स्थिति बनेगी आपके जीवन साथी के साथ में, तो इसका आपको विशेष रूप से ध्यान रखते हुए कार्य करना होगा। ये एक समस्या जरूर मुझे यहाँ दिखाई देती है। लखनऊ, पटना, कोलकाता और मुंबई में उपस्थित रहूँगा इस मार्च के महीने में। Kundli बनवाने के लिए, दिखाने के लिए, पूजा पाठ व रत्नों के लिए आप मुझे संपर्क कर सकते हैं। अभी आपसे ज़्यादा चाहता हूँ। नमस्कार, बहुत बहुत धन्यवाद।
दर्शकों, आप सभी के लिए खुशखबरी। मानवेंद्र रावत जी 16 मार्च लखनऊ, 17 मार्च पटना, 18 मार्च कोलकाता, 19 से 22 मार्च मुंबई में रहेंगे। Kundli दिखाने, Kundli बनवाने, पूजा पाठ, Vastu विजिट के लिए आप हमारे नंबर पर संपर्क करें। Double nine double nine double eight six zero nine zero.
दर्शकों, अगर आप अपनी Kundli दिखाना चाहते हैं, वह घर का नक्शा बनवाना या Vastu विजिट या पूजा पाठ करवाना चाहते हैं तो आप हमें निम्न पते पर संपर्क कर सकते हैं। हमारा Delhi का पता है Maharsihi Parashar Jyotish Vidhyalaya, C nine Mahindra Park, Pankha Road, near Janakpuri C one bus stand, New Delhi fifty nine. Phone number zero double one two five six three eight one five seven two five six.